आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Question is, name the hormone described in each statement below. Hormone that prepares the lining of uterus to receive a fertilized ovum. तो क्वेश्चन अब मैं हमको सीधा सीधा ये पूछा, थोड़ा सा उलझा के क्वेश्चन पूछा है, यहाँ पे बोल दिया है फर्टिलाइज्ड ओवम। क्या बोल दिया है? फर्टिलाइज्ड ओवम, ठीक है। तो हमें पूछा ये है कि जो आपकी हार्मोन यूटेरस की जो लाइनिंग होती है उसको कौन प्रिपेयर करता है फॉर इम्प्लांटेशन, इम्प्लांटेशन के लिए कौन उसे प्रिपेयर करता है। तो अल्टीमेटली हम लोग यहाँ पे ये देखते हैं कि ये जो आपका फर्टिलाइज्ड ओवम होता है, जब तक ये एम्ब्रायो बनेगा, यानी जब तक ये ब्लास्टूला वगैरह बनेगा, ठीक है, तो इस ब्लास्टूला का जो इम्प्लांटेशन होता है वो कहाँ होता है? एंडोमेट्रियम में होता है। कहाँ पे होता है? एंडोमेट्रियम में होता है, ठीक है। तो ये जो आपकी एंडोमेट्रियम है, इसी एंडोमेट्रियम के अंदर क्या होता है? इम्प्लांटेशन होता है। क्या होता है? इम्प्लांटेशन, ठीक है। तो अब इस एंडोमेट्रियम को कौन प्रिपेयर करता है? तो जो आपकी कॉर्पस ल्यूटियम होती है, जो कि ग्राफियन फॉलिकल से मिलकर के बनती है, ठीक है। तो ये जो आपकी कॉर्पस ल्यूटियम है, ठीक है, ये कॉर्पस ल्यूटियम क्या करती है? एक हार्मोन सिक्रेट करती है, ठीक है। कॉर्पस ल्यूटियम का फॉर्मेशन हुआ और कॉर्पस ल्यूटियम ने क्या किया? एक हार्मोन सिक्रेट किया। उस हार्मोन को हमने बोल दिया प्रोजेस्टेरोन हार्मोन। क्या बोल दिया? प्रोजेस्टेरोन हार्मोन। अब ये जो प्रोजेस्टेरोन, ये जो प्रोजेस्टेरोन हार्मोन होता है, ये प्रोजेस्टेरोन हार्मोन को हम प्रेगनेंसी हार्मोन भी कहते हैं। क्या कहते हैं? प्रेगनेंसी हार्मोन। और इसे हम प्रेगनेंसी हार्मोन इसलिए कहते हैं, प्रेगनेंसी हार्मोन हम इसे इसलिए कहते हैं क्योंकि ये क्या करता है? एंडोमेट्रियम को मेंटेन करके रखता है, ठीक है। Maintain to the, maintains to the, to the endometrium, ठीक है। तो जो आपकी यूटेरस की जो एंडोमेट्रियम होती है उसको मेंटेन किए रखता है, उसको सपोर्ट प्रोवाइड करता है, ठीक है। तो इसकी वजह से जब ये एंडोमेट्रियम को, ये जो आपकी एंडोमेट्रियम है, इस एंडोमेट्रियम को मेंटेन करके रखेगा तो जो प्रेगनेंसी होगी वो काफ़ी इजीली गुजरेगी, या फिर जो इम्प्लांटेशन होगा वो काफ़ी ईजी हो जाएगा। उसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है कि जो आपकी एंडोमेट्रियम है वो वेल डेवलप रहा है। तो वेल डेवलप करवाने का काम कौन करता है? प्रोजेस्ट्रॉन करता है। तो हम लोग ये बोलेंगे कि जो यूटेरस की जो लाइनिंग होती है वो प्रिपेयर करने का काम कौन करता है? तो progesterone. And progesterone will be the answer of this question.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।